सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप जो है अपने WiFi से कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं अपने मोबाइल को, आपको यहाँ पर प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। जब भी आप अपने router या WiFi से कनेक्ट करते हैं अपने मोबाइल को, आपको दिखाता है obtaining ip address. आपको सिर्फ यहाँ पर इतने में आकर अटक जाता है, आगे नहीं बढ़ता है, obtaining ip address पर आकर अटक जाता है, कनेक्ट नहीं हो पाता है आपका मोबाइल आपके WiFi से या router से। तो आपको क्या करना है आज की वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं हमें इस प्रॉब्लम से कैसे छुटकारा पाते हैं और कैसे जो है ईज़िली कनेक्ट करना होगा। सबसे पहले गाइज आपको सेटिंग पर आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको WiFi पर आ जाना है। अब यहाँ पर आपको जो है करना क्या है, सपोज कर लीजिए मेरा नीचे वाला है एस एस आई डी वाला, ये कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, तो आपको करना क्या है, उप-, आगे ऊपर की तरफ देख सकते हैं इसके लॉक, लॉक का निशान बना हुआ है, उसके आगे एरो, एरो पर आपको क्लिक कर लेना है। ये करने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने सेटिंग निकल कर आएगी। नीचे की तरफ आप देख पाएंगे आईपी सेटिंग, यहाँ पर आपको सामने आईपी सेटिंग के सामने लिखा हुआ है डी एच सी पी, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपके सामने ये सेटिंग आएगी, नीचे आप स्टैटिक देख सकते हैं, इस पर क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर करना क्या है गाइज, लिखना है यहाँ पर डिटेल में, ठीक है। आपके सामने जो भी ip address होगा आपका, उसको सिंपल सा चेंज करना होगा। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर one nine two point one six eight point one point one और यहाँ पर लिखना है आपको थ्री, सिर्फ इतना लिख देना है। थ्री नहीं लिखना चाहते तो फोर लिख दीजिए। इतना करना है। नीचे इस गेटवे पर आना है और यहाँ पर भी आपको one nine two point one six eight point one point one इतना लिख देना है गाइस, ठीक है। उसके बाद नीचे आना है और यहाँ पर ट्वेंटी फोर कर देना है। नीचे आप सेम रहने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है और ऊपर की तरफ आपको सिर्फ सिंपल सा चेंज करना होगा, मैं आपको बता देता हूँ। सो गाइज़ आपको एक बात का ध्यान रखना है, सिर्फ आपको ip address में एक काम करना है। आ, यहाँ पर आपको गेटवे में जितना यहाँ पर लिखा है one nine two point one six seven या यहाँ पर सॉरी एट, ये जो लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको सिंपल सा काम करना है। आपके ip address में जो लास्ट वाला डिजिट है उसको चेंज करना है। फोर है तो आपको फाइव करना है, फाइव है तो सिक्स करना है, सिर्फ इसको चेंज करना है और यहाँ पर जो है सेव कर देना है। इतना करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आप सेव कर लेंगे और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, इसलिए आप जो है कनेक्ट कर पाएंगे, आपको कोई प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। सो गाइस बस आज के वीडियो में यही बताना था। होप आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.